शरद अग्रवाल। नमस्कार, आप देख रहे हैं मार्केट टाइम्स टीवी और मैं हूं आपके साथ नमन मटके। अभी हम इस वक्त हैं छावनी अनाज मंडी में और छावनी अनाज मंडी में लगातार जो सरसों की आवक है वो लगातार बढ़ रही है और धीरे धीरे सरसों की जो डिमांड है वो भी तेजी से बढ़ रही है। यही कारण है कि आवक में भी अब बढ़ोतरी जो है वो देखने मिल रही है। शरद जी व्यापारी हैं, सीधे उनके पास चलते हैं, जानते हैं कितनी आवक सरसों की वर्तमान में है और क्या कुछ डिमांड अभी देखने मिल रही है। शरद जी, पहले तो बहुत स्वागत आपका। सबसे पहला सवाल, सरसों के लगातार आवक बढ़ रही है, कितनी डिमांड हमारे पास है और अभी कितनी आवक हमारे पास हो रही है?
आवक तो अच्छी मात्रा में हो रही है और आवक प्रतिदिन बढ़ेगी क्योंकि समय चल रहा है सरसों का और भाव भी इसके स्थिर हो गए हैं लगभग पचपन से लेकर सत्तावन सौ रुपये के बीच में और किसान लगातार माल ला ही रहा है और जितना माल आता है उतना डिमांड के हिसाब से खपत हो जाती है।
यदि हम बात करें तो वर्तमान में आज कितने भाव जो है सरसों के चले, ऊपर में कितने रहे और नीचे में कितने दाम रहे?
या नीचे में जैसे पचपन सौ और बहुत बढ़िया माल क्वालिटी अनुसार सत्तावन सौ तक।
और ऊपर में?
सत्तावन सौ। सत्तावन सौ।
और यदि हम बात करें तो अब धीरे धीरे डिमांड जो है वो बढ़ेगी और आवक भी इसी के साथ बढ़ेगी, तो आने वाले समय में कितनी आवक हम देख सकते हैं और कितनी डिमांड जो है वो सरसों की होगी आने वाले समय में?
आवक लगभग लगभग इसी के आसपास रहना है और इसी इतनी डिमांड रहती भी है, जितना माल आता है उतना माल यहाँ खप जाता है।
कहाँ कहाँ से सरसों हमारे पास आता है?
अधिकतर निमाड़ क्षेत्र से ज़्यादा आता है यहाँ माल, जो कि किसानों द्वारा लाया जाता है और यहाँ मिलों द्वारा कंज्यूम कर लिया जाता है।
और यदि हम बात करें डिमांड अभी किस तरह की है, कहाँ कहाँ से डिमांड हमारे पास सरसों की?
डिमांड अधिकतर साउथ से ज़्यादा आती है, पूरे वैसे तो पूरे इंडिया में यहाँ से माल जाता है और साउथ की विशेष कर रहती है।
आने वाले समय में जो सरसों के दाम है हम किस तरह से देखते हैं, बढ़ेंगे या घटेंगे आने वाले समय में?
घटने की उम्मीद तो कम है, कुछ भी बढ़ सकते हैं क्योंकि ये बॉटम भाव है।
और यदि हम बात करें तो पिछले साल की तुलना में इस साल दाम किस तरह का रहा है और किस तरह का व्यवसाय सरसों का हम देख पा रहे हैं?
लगभग लगभग सिमिलर ही है, कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, सेम व्यापारी है, कोई बहुत ज़्यादा दामों में भी अंतर नहीं है, व्यापार भी लगभग लगभग सेम ही है।
यदि हम बात करें तो जैसे सरसों है इसकी भी जैसे export भी होता होगा, बाहर से आता भी होगा, तो वहाँ पर किस तरह की स्थिति रहती है? और यदि export होता है या सिर्फ बाहर से हम मंगवाते हैं तो फिर दामों में उतार चढ़ाव देखने मिलेगा हमको?
नहीं, अधिकतर export तो होता ही है साहब, सरसों export होती है पर अभी कम होती है, लोकली खपत पूरी हो जाती है इसकी। और जो बड़ा मोटा माल आता है वो oil मिल में रायडे के रूप में उसकी तेल निकल जाता है।
हम किस तरह से सरसों का उपयोग होता है हमारे पास और कहाँ कहाँ से यहाँ माल जाता है हमारे
भाई ये जो सरसों आती है यहाँ पर, ये अधिकतर रॉ मटेरियल आता है, खाने के रूप में होता है, मसालों के रूप में, और जो मोटा माल आता है उसका निकलता है तेल, और दोनों को ही सरसों बोला जाता है।
पास? यदि सरसों के दाम पर असर होगा तो इसका सीधा असर तेल के दाम पर भी दिखेगा?
बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट होगा।
तो यदि सरसों के दाम बढ़ते तो आने वाले समय में हम कह सकते हैं कि सरसों का तेल भी महंगा हो जाएगा।
बिल्कुल महंगा होगा, अगर सरसों के दाम बढ़ते हैं तो तेल तेल ऑब्वियसली बढ़ने बढ़ना ही बढ़ना।
यदि हम बात करें जिस तरह से सोयाबीन में, यदि हम बात करें कि तेल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, चूंकि सोयाबीन की खपत भी इस बार कम हुई, उत्पादन कम हुआ, राई के उत्पादन में हम किस तरह की स्थिति देख रहे हैं? क्या उत्पादन राई का भी कम हुआ और यदि उत्पादन कम हुआ तो आने वाले समय पर दाम बढ़ेंगे?
नहीं, अभी तो उत्पादन तो अच्छा है, सरसों का उत्पादन अच्छा है, कोई कमी नहीं है, खूब उत्पादन है, उत्पादन में कोई कमी नहीं है। और भाव तो क्या है, सारे तेलों को मिला करके उसके ऊपर डिमांड चलती है, जब जैसी डिमांड आती है तब वैसा।
निश्चित तौर पर तो शरद जी थे व्यापारी, जिनका स्पष्ट तौर पर कहना है कि सरसों के जो दाम है वो आने वाले दिनों में उतार चढ़ाव की स्थिति दामों में देखने मिल सकती है और निश्चित तौर पर जब सरसों के दाम यहाँ पर बढ़ेंगे तो सरसों का जो तेल है उस पर भी दामों का सीधा असर जो है वो देखने मिलेगा। इंदौर के छावनी अनाज मंडी से नमन मटके।